15 फरवरी के दिन एलेक्टोरल बॉंड्स को लेकर सुप्रीम कोट ने एक बड़ा फैसला सुना दिया सुप्रीम कोट ने चुनावी बॉंड्स को इलीगल बताते हुए नए बॉंड्स की खरीत पर रोक लगा दी है कोट ने कहा कि चुनावी बॉंड योजना आर्टिकल 19-1-A और सूचना के अधिकार यानी RTI का उलंगन करती है तो क्या है ये आर्टिकल 19-1-A और RTI जिसके आधार पर सुप्रीम कोट ने चुनावी बॉंड योजना को रद कर दिया हेलो एवरिवान मैं हूँ नवमी और आप देख रहे हैं Uncut भारत सरकार ने Electoral Bond स्कीम की घोशना 2017 में की थी और 29 जन्वरी 2018 से इस स्कीम को कानूरन लागू भी कर दिया था आसान भाशा में अगर कहे तो Electoral Bond राजनितिक दलों को चंदा देने का एक Financial Resource है यह एक वचन पत्र की तरह है जुसे भारत का कोई भी citizen या company भारते State Bank की कुछ selected branches से खरीज सकता है और अपनी पसंद की किसी भी political party को गुमनाम तरीके से दान कर सकता है लेकिन अब Supreme Court ने इस चुनावी Bond योजना को तुरंत रोकने का आदेश दिया है Supreme Court ने State Bank of India से कहा है कि वे तुरंत ही चुनावी Bond जारी करना बंद कर दे और साथ ही 12 April 2019 के बाद खरीदे गए electoral bonds की details election commission को सौप दे इन bonds में से कौन कौन से bond political parties ने cash करा लिये है उसकी जानकारी भी देनी होगी SBI को ये सब को 6 March 2024 तक करना होगा और SBI से मिली जानकारी election commission को अपने portal पर 13 March 2024 तक publish करनी होगी Supreme Court ने electoral bond scheme को रद करने के लिए article 19.1a को आधार बनाया है ये provision भारते citizens को मिली freedom of speech and expression से संबंदित है आये जानते हैं कि Constitution के इस article में क्या-क्या provisions है भारत का सविधान सभी नागरिकों को अभिव्यक्ती की आजादी यानि freedom of expression देता है Constitution का article 19.1a कहता है कि सभी नागरिकों को भाशन और अभिव्यक्ती की सवतंत्रता का अधिकार होगा यानि कि हर नागरिक अपनी बात को खुल कर सामने रख सकता है और इसी अधिकार में सूचना का अधिकार यानि right to information भी included है और Supreme Court ने इसी explanation के आधार पर RTI को fundamental right बताया था Supreme Court की मताबिक RTI का डाइरा केवल सरकारी कामकाश तक ही सीमत नहीं है लोगतंत्र में बागीदारी के लिए जरूरी जानकारी भी इसमें शामिल होती है Chief Justice of India D.Y. चंद्रचूर ने कहा कि voters सही फैसला कर सके इसके लिए उनके पास political parties की funding के बारे में सही जानकारी होना जरूरी है Supreme Court ने ये भी कहा कि काले धन पर रोक लगाने के मकसद से right to information की अधिकार का उलंगन करना ठीक नहीं है तो इस जानकारी को लेकर आपकी क्या राय है हमें comment section में जरूर बताईए इस वीडियो को like और share जरूर कीज़ेगा और ऐसी ही informative वीडियो उसके लिए देखते रहें uncut